Hello everyone, welcome to study tube. बढ़ते हैं आगे इस सीरीज में और देखते हैं इस सीरीज का सेट नंबर 16। हम लोगों ने इस सीरीज में 15 सेट्स किए हुए हैं, ये हमारा सेट नंबर 16 है। और इस सीरीज के अंदर हम लोग देख रहे हैं उन सारे प्रश्नों को जो इंपॉर्टेंट है आने वाले group d के एग्जाम के लिए। group d के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए ज़्यादातर प्रश्न मैं इसमें करवा रहा हूँ आपको। बाकी जो ये सवाल है हर उस एग्जाम के लिए यूजफुल है जिसमें भी जनरल साइंस पूछे जाते हैं। लेकिन अभी group d का एग्जाम नज़दीक है तो ज़्यादातर प्रश्न मैं उस हिसाब से सोच करके लिखता हूँ या आपको करवाता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए, group d के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप देख सकते हो हर उस एग्जाम के लिए जिसमें भी जनरल साइंस पूछे जाते हैं। और आपको बता दूँ जिनको नहीं पता है कि मैं पिछले 10 दिनों से वीडियो क्यों नहीं अपलोड कर पा रहा था, तो मैंने ये चीज़ कम्युनिटी पोस्ट में डाल दिया हुआ था ताकि आप लोगों को पता लग जाए कि मैं बीमार हूँ। 5-6 दिनों तक मुझे काफ़ी तेज़ बुखार था, 5-6 दिनों तक बुखार था, उसके बाद ठीक हो गया मैं। और एक बार जब आपको बुखार लग गया तो समझो आपका 10 दिन गया। तो आप लोगों का भी जो एग्ज़ाम है वो नज़दीक है, तो ऐसे में हर वो चीज़ अवॉइड करें जिससे आपको लगता है कि आप बीमार पड़ सकते हैं। क्योंकि एक बार बुखार लगा, सिर्फ बुखार ही नहीं था, बुखार, सर्दी, खांसी, ये सारे जो है दोस्त हैं एक साथ ही आते हैं। तो 5-6 दिन तक ऐसे बीमार रहा, फिर ठीक हुआ। पहले जैसा एनर्जेटिक मैं फील ही नहीं कर पा रहा था क्योंकि गला भी ख़राब हो चुका था खांसी के कारण। अब जा कर के प्रॉपर मैं बेटर फील कर रहा हूँ, तो मैं ये वीडियो आप तक लेकर के आ रहा हूँ। गर्मी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो ऐसे में आप लोग अपने सेहत का ख्याल रखें क्योंकि टाइम इतना कम है एग्ज़ाम का कि आप लोग बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि आप बीमार पड़ जाएं। इसीलिए अपने आप को बचा करके रखें, वरना मामला बिगड़ सकता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं प्रश्नों को। निम्नलिखित में से किसकी प्रतिरोधकता तापमान में परिवर्तन के साथ नहीं बदलती है? मतलब टेम्परेचर में चेंज होने के साथ जो उसकी रेजिस्टिविटी है, उसकी जो रेजिस्टिविटी है वो नहीं बदलती है। तो मरकरी, आयरन, ये दोनों जो है मेटल है, कंडक्टर है, तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर कि टेम्परेचर और जो रेजिस्टिविटी है इनके बीच उल्टा रिलेशन है। जो सिलिकॉन है ये सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है, तो अर्धचालक के केस में आप जानते हो कि टेम्परेचर और रेजिस्टिविटी में, माफ़ करिएगा मैंने यहाँ पर उल्टा लिख दिया हुआ है, ये जो रिलेशन है ना टेम्परेचर और रेजिस्टिविटी में, ये है इसके केस में, कंडक्टर के केस में, ठीक है, यानी कि चालक के केस में, और ये है सेमीकंडक्टर के केस में। सेमीकंडक्टर के केस में ये होता है कि आप तापमान बढ़ाओगे जो प्रतिरोधकता है वो घट जाती है, और चालक के केस में तापमान और प्रतिरोधकता में सीधा संबंध होता है। तो सिलिकॉन के लिए हम ये बोलेंगे और इन दोनों के लिए हम लोग ये बोलेंगे। जो एबोनाइट है ये है कुचालक यानी कि इंसुलेटर, ये है इंसुलेटर। इंसुलेटर का जो रेजिस्टिविटी है वो इतना हाई होता है कि टेम्परेचर में चेंज करने से उसके रेजिस्टिविटी में चेंज नहीं आता है। तो हमारा आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा।
यदि तार का व्यास दो गुना कर दिया जाए तो प्रतिरोध हो जाता है। तार का व्यास यानी कि डायमीटर हम इसको डबल कर दें तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो R is equal to rho L by A, ये आपने पढ़ा है। यहाँ जो ए है हम इसके स्थान पर लिख सकते हैं पाई आर स्क्वायर. ये जो एरिया है ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है जो कि सर्कुलर ही होता है, वृत्ताकार होता है ये क्षेत्रफल, तो हम यहाँ पर पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं। यानी जो आर है ये inversely proportional to R square है और आर इज इक्वल टू ये डी बाई टू होता है, यानी आर डी के डायरेक्टली है। तो हम यहाँ पर ये भी बोल सकते हैं कि जो आर है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है डी स्क्वायर के। डी यहाँ पर डायामीटर है यानी कि व्यास है। तो अगर हम ये जो डी है इसको हम दो गुना कर दें तो देखो उल्टा रिलेशन है, साथ में स्क्वायर है, तो ये पहले का एक बटा चार हो जाएगा, वन फोर्थ हो जाएगा, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यदि किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता यानी कि रेजिस्टिविटी 0.6 ओम मीटर है, इस बात की संभावना अधिक है कि यह एक है। क्या है? कुचालक है, अर्धचालक है, चालक है, अतिचालक है, क्या है? तो आप ये डायरेक्ट याद रख सकते हो, ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ये दोनों के दोनों, जो रेजिस्टिविटी है वैल्यू मान जर्मेनियम और सिलिकॉन, इन दोनों के रेजिस्टिविटी की जो वैल्यू है ये एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो 0.6 ओम मीटर बोल दो या फिर 60 ओम सेंटीमीटर बोल दो, और सिलिकॉन का 2300 ओम मीटर होता है, ये दोनों सेमीकंडक्टर हैं, तो हमारा आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। ये देखो ये ये एनसीईआरटी का कटआउट है, एनसीईआरटी के अंदर ये सारे आपको मिल जाएंगे। ये वैल्यू इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये वैल्यू इंपॉर्टेंट नहीं है, हालांकि कोई गारंटी नहीं है, पूछा भी जा सकता है, लेकिन आप ना ही याद रखो तो बेहतर है। आप ये याद रखो कि कौन ऊपर है कौन नीचे है। जैसे यहाँ पर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाता है, चार विकल्प दे दिया जाएगा और इन चार में से उठाएगा और सबके ऑर्डर को चेंज कर देगा। आपसे पूछा जाएगा कि भाई बताओ किसका सबसे ज़्यादा है, किसका सबसे कम है। तो सिल्वर का सबसे ज़्यादा होता है, उससे कम कॉपर का, उससे कम एल्यूमिनियम का, उससे कम टंगस्टन का। तो ये ऑर्डर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वैल्यू आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है। तो ऑर्डर जो है आप ध्यान में रख सकते हो, ये पूछा जा सकता है। जैसे मैं ही सवाल यहाँ बना दूँ कि चार में विकल्प दे दूँ, आप पूछ दूँ कि इनमें से किसका जो रेजिस्टिविटी है वो कम है, सबसे कम है, या किसका सबसे ज़्यादा है, तो इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। तो कम से कम ऑर्डर आप ध्यान में रखिए, वैल्यू आप छोड़ सकते हो, वैल्यू आपको नहीं याद रखना है, छोड़ ही देना है। प्लेटी हेलमिंथस के संदर्भ में असत्य कथन चुने। एनिमल किंगडम के अंदर आप फाइलम प्लेटी हेलमिंथस पढ़ते हो, पहले फाइलम पोरीफेरा, उसके बाद निडेरिया, उसके बाद प्लेटी हेलमिंथस। तो प्लेटी हेलमिंथस के जीव को ही हम लोग फ्लैट वर्म बोलते हैं, चपटा कृमि बोलते हैं, फ्लैट वर्म बोलते हैं प्लेटी हेलमिंथस के जीव को। तो जो प्लेटी हेलमिंथस के जीव होते हैं इनका शरीर द्विपार्श्व सममित होता है, यानी कि बाइलेटरल सिमेट्रिकल होता है, ये स्टेटमेंट सही है।
इनका जो बॉडी है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। मैंने आपसे पहले भी ये चीज़ बताया हुआ है कि जो फाइलम पोडीफेरा है और फाइलम निडेरिया है, इन दोनों को छोड़ दो तो बाकी जितने भी फाइलम हैं वो सारे के सारे बायलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं और ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। इनके पास ट्रू बॉडी कैविटी नहीं होता है, वास्तविक देह गुहा का अभाव होता है, तो ये भी सही है। इन्हें गोल कृमि भी कहा जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। इन्हें चपटा कृमि कहा जाता है, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ये गलत है। इन्हें फ्लैट वॉर्म्स कहा जाता है। गोल कृमि हम लोग किसको बोलते हैं? राउंड वॉर्म हम बोलते हैं निमेटोड्स को। जो फाइलम निमेटोडा निमे, निमेटोडा के जो जीव होते हैं उन्हें हम लोग गोल कृमि बोलते हैं। जो फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस के जीव होते हैं उन्हें हम लोग चपटा कृमि बोलते हैं। निम्न में कौन चपटे कृमि के उदाहरण है, यानी फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस के जीव कौन है? देखो हाइड्रा है, सी एनिमोन है, जेलीफिश है, ये सारे के सारे जो है निडेरियंस हैं। ये सारे के सारे जो है निडेरियंस है, फाइलम निडेरिया के ये सारे जीव हैं। प्लेनेरिया है, लिवर फ्लूक है, टैप वर्म है। प्लेनेरिया, लिवर फ्लूक और टेप वर्म, ये सारे के सारे जो हैं प्लेटीहेलमिन्थस के जीव हैं, यानी ये सारे के सारे जो हैं फ्लैट वर्म्स हैं। ये सारे के सारे फ्लैट वर्म्स हैं। स्कैरिस है, वुचरेरिया बैंक्रॉफ्टी जिसके कारण फाइलेरिया होता है, उसके बाद ट्राइकिनेला, ये सारे के सारे राउंड वर्म्स हैं। ये सारे के सारे राउंड वर्म्स हैं, यानी कि गोल कृमि है, जो फाइलम निमेटोडा है उसके ये सारे जीव हैं, इसी को हम लोग फाइलम एस्कहेलमिन्थस भी बोलते हैं। नेरिस, अर्थवॉर्म, लीच, ये सारे के सारे एनालिड्स हैं, यानी फाइलम एनेलिडा के ये जीव हैं सारे के सारे। निम्नलिखित में से गलत कथन चुने। जीरो डिग्री सेल्सियस पर वायु में, जीरो डिग्री सेल्सियस पर वायु में ध्वनि की चाल 331 मीटर पर सेकंड होती है, ये सही है। 22 डिग्री सेल्सियस पर 344 मीटर पर सेकंड होती है, 25 डिग्री सेल्सियस पर 346 मीटर पर सेकंड होती है। तो यहाँ आप क्या देख रहे हो कि टेम्परेचर बढ़ाने से साउंड की स्पीड जो है वो बढ़ती है। ये आप, आपने याद भी किया होगा, आपको पता भी होगा। तापमान बढ़ाने से, माध्यम के तापमान में वृद्धि करने से जो ध्वनि की चाल है उसमें वृद्धि होती है। 25 डिग्री सेल्सियस पर हीलियम में ध्वनि की चाल बारह सौ चौरासी मीटर पर सेकंड होती है, ये गलत है। यहाँ हीलियम नहीं, यहाँ पर हाइड्रोजन होगा, तब जाकर के हमारा ये स्टेटमेंट सही हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर हीलियम है तो ये गलत हो जाएगा। एग्जाम में ये पूछा जा चुका है कि हाइड्रोजन में साउंड की स्पीड कितनी होती है। बाकी ये जो ऊपर के तीनों वैल्यू है ये भी आपको ध्यान में रखना है। जीरो डिग्री सेल्सियस पर साउंड की स्पीड एयर में 331, 22 डिग्री सेल्सियस पर 344, 25 डिग्री सेल्सियस पर 346 मीटर पर सेकेंड। प्रतिरोध एक्स के तार में जब जेड समय के लिए विद्युत धारा वाई प्रवाहित की जाती है तब उत्पन्न ऊष्मा दी जाती है, उत्पन्न ऊष्मा दी जाती है। आपने पढ़ा होगा Joule's law of heating effect, Joule के ऊष्मीय प्रभाव का नियम, फॉर्मूला आपने याद किया है H is equal to I square R T, ये फॉर्मूला है। आई यहाँ पर करंट है, हमारे इस सवाल में जो आई है वो दिया गया है वाई, ठीक है, हमारे इस सवाल में जो आर है उसके स्थान पर है एक्स, प्रतिरोध एक्स के तार में। हमारे केस में प्रतिरोध आर होता है, यहाँ पर एक्स है तो ये एक्स हो जाएगा। समय यहाँ पर जेड दिया गया है, समय यहाँ पर जेड दिया गया है, तो अब क्या करना है, इस पूरे वैल्यू को यहाँ पर पुट कर देना है। तो आई स्क्वायर आर टी है तो यहाँ पर हो जाएगा Y square, Y square X Z, तो वाई स्क्वायर इंटू में एक्स इंटू में जेड, सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिए। एक न्यूटन बराबर होता है, तो बल बराबर आपने पढ़ा है द्रव्यमान गुने में त्वरण। अगर हम द्रव्यमान यहाँ पर एक किलोग्राम ले लें, त्वरण एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लें, तो यहाँ पर जो हमें बल मिलेगा वो एक न्यूटन के बराबर होगा। तो एक किलोग्राम गुने में एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर, सी हमारा राइट आंसर। ये जो न्यूटन है ये बल का एसआई मात्रक है, ये बल का एसआई मात्रक है। डाइन बल का सीजीएस मात्रक होता है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। एक न्यूटन बराबर होता है दस पे पावर पाँच डाइन। जो डाइन है ये सीजीएस मात्रक है बल का। निम्न में से कौन एक गलत है? निम्न में से कौन एक गलत है? रेड डेटा बुक लुप्त प्राय पौधों और जानवरों का विवरण प्रदान करता है, तो ये सही है। रेड डेटा बुक जो है ये आईयूसीएन के द्वारा पब्लिश किया जाता है। आईयूसीएन का फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature, International Union for Conservation of Nature. तो इसी के द्वारा जो है ये रेड डेटा बुक पब्लिश की जाती है। एक वयस्क मानव का सामान्य रक्तचाप 120/80 मिलीमीटर मरकरी होता है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। ह्यूमरस त्रिज्या अलना पश्चपाद की हड्डियां हैं। पश्चपाद बोले तो हमारे पैरों की हड्डियां हैं, जो हाइंड लिम्ब हम बोलते हैं, पश्चपाद यानी कि पैरों की हड्डियां हैं, तो ये गलत हो जाएगा। ह्यूमरस त्रिज्या अलना, ठीक है, ये देखो अलना है, ये रेडियस है, और ये जो शाफ्ट है ये इसी को हम लोग ह्यूमरस बोलते हैं। जो हमारा एल्बो है उसके ऊपर वाला जो बोन है उसे हम लोग बोलते हैं ह्यूमरस। तो ये सारे जो है ना ह्यूमरस, त्रिज्या, अलना, ये सारे हमारे हाथों की हड्डियां हैं, फोर लिम्स की हड्डियां हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है ये गलत है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। दांतों की सड़न को कम करने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में फ्लोराइड होता है, तो ये स्टेटमेंट सही है। आंसर हमारा सी हो जाएगा। पाँच डायोप्टर शक्ति का उत्तल लेंस और साढ़े सात डायोप्टर शक्ति का अवतल लेंस एक दूसरे के संपर्क में रखा गया है। लेंस के इस संयोजन की शक्ति और फोकस दूरी क्या है? मतलब हमारे पास क्या है ना कि लेंस है, अलग-अलग पावर की लेंसेज हैं, अलग-अलग पावर की लेंसेज हैं, सारे को कांटेक्ट में रखा गया है। जैसे मान लीजिए ये एक लेंस है, ठीक है, इसको हमने कांटेक्ट में डाल दिया, ये एक लेंस है। फॉर एग्जांपल हमने एक और, ये एक लेंस है, इस प्रकार से कांटेक्ट में रखा गया है। तो मान लीजिए कई लेंसेज हैं जिसका पावर है P one, P two, P three, P four, इस प्रकार से सारे को कांटेक्ट में रखा गया है।
तो जो हमारा पी नेट होगा ना, जो हमारा पी नेट होगा, इन सब के लिए हम क्या करेंगे, इनको जोड़ देंगे, ठीक है। ये कितने भी हो सकते हैं संख्या में। तो ये तो बहुत ही सिंपल हो गया। जो लेंस है सारे को कांटेक्ट में रखा गया है, संपर्क में रखा गया है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, संपर्क में रखा गया है। तो जो हमारा पूरा कॉम्बिनेशन बन करके आएगा तो उसका जो पावर होगा उसे निकालने के लिए बस हमको यही करना है, सबके पावर को जोड़ देना है। लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखना होता है और वो ये है साइन। साइन के साथ आपको जोड़ना है। कैसे साइन के साथ जोड़ना है? हमारे केस में दो ही लेंस है सवाल में, एक उत्तल लेंस है और एक अवतल लेंस है। और आप जानते हो उत्तल लेंस के केस में, उत्तल लेंस के केस में फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, शक्ति भी ऋणात्मक होती है। माफ़ करिएगा, उल्टा मैंने बोल दिया है। कॉन्वेक्स लेंस है ना, धनात्मक होती है, फोकस दूरी भी धनात्मक होती है और शक्ति भी धनात्मक होती है। तो यहाँ पर हम पाँच डायोप्टर लिख देंगे। उसके बाद अवतल लेंस है, अवतल लेंस की जो फोकस दूरी है वो ऋणात्मक होती है, शक्ति भी ऋणात्मक होती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, माइनस साढ़े सात डायोप्टर लिखेंगे और हम इसको जोड़ेंगे तो माइनस टू डायोप्टर हमारा आंसर होगा। Two point five dioptre, minus two point five dioptre, ये हमारा आंसर हो जाएगा। जो कॉम्बिनेशन बन करके आएगा, यानी कॉम्बिनेशन कुछ इस प्रकार से है। ये हमारे पास अवतल लेंस है और इसी के कॉन्टैक्ट में उत्तल लेंस है। ये जो हमारे पास कॉम्बिनेशन है इसका जो नेट पावर है वो ये है माइनस ढाई डायोप्टर। तो पावर हमारे पास निकल करके आ गया माइनस ढाई डायोप्टर और पावर इज इक्वल टू ये वन बाई एफ होता है। यहाँ से एफ हो जाएगा वन बाई पी। पी हमारे पास निकल करके आ चुका है माइनस ढाई डायोप्टर। यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, ऊपर में दस जाएगा, सॉरी जीरो जाएगा, तो यहाँ से ये हमारा आंसर आ जाएगा पॉइंट फोर, पॉइंट फोर मीटर आएगा। हम क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चालीस सेंटीमीटर हमारा आंसर हो जाएगा, वो भी नेगेटिव में, ठीक है, नेगेटिव में। तो माइनस ढाई डायोप्टर और माइनस चालीस सेंटीमीटर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। जीवित शरीर के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु कहलाती है। जीवित शरीर के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु कहलाती है नेक्रोसिस। तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। न्यूट्रोफिल ये डब्ल्यूबीसी है, हमारे बॉडी के अंदर सबसे ज़्यादा जो डब्ल्यूबीसी यानी कि जो वाइट ब्लड कॉर्पसल्स हैं ये पाई जाती है वो है न्यूट्रोफिल्स। पांच प्रकार के डब्ल्यूबीसी है ना टोटल, इनमें सबसे ज़्यादा जो डब्ल्यूबीसी है हमारे बॉडी के अंदर वो है न्यूट्रोफिल और सबसे कम बेसोफिल। नेफ्रोसिस ये किडनी या फिर नेफ्रॉन से संबंधित विकार है, बीमारी है। और नियोप्लासिया होता है abnormal, abnormal and excessive growth of cells, मतलब कोशिका जो असामान्य रूप से, असामान्य रूप से उनका साइज में वृद्धि हो रहा है, इसी को हम लोग नियोप्लासिया बोलते हैं। ये आगे चल करके कैंसर का कारण बन सकता है। सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा।
एक कार 40 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान गति से 30 किलोमीटर की यात्रा करती है और अगले 30 किलोमीटर की दूरी 20 किलोमीटर प्रति घंटा की समान गति से तय करती है। इसकी औसत गति ज्ञात कीजिए। अब देखो जो आंसर है वो किलोमीटर पर आवर में है, तो हमें किलोमीटर पर आवर में ही गति दी गई है, तो हम इसको मीटर पर सेकंड में चेंज नहीं करेंगे, एसआई मात्रक में चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि हमें आंसर किलोमीटर पर आवर में ही चाहिए। तो एक कार है जो 40 किलोमीटर पर आवर, 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से 30 किलोमीटर की यात्रा करती है। उसके बाद अगले 30 किलोमीटर की जो यात्रा है वो 20 किलोमीटर पर आवर के गति से करती है। औसत गति चाहिए तो जो एवरेज स्पीड हम लोग लिखते हैं, टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम। औसत गति बराबर कुल दूरी जो कार चली और जो कुल समय लगा। अब देखो दूरी तो हमें पता है तीस प्लस तीस साठ, तीस प्लस तीस साठ, टाइम हमें नहीं पता है तो हम टाइम निकाल लेंगे। ये तीस किलोमीटर चलने में भी कुछ समय लगा होगा, उसके बाद ये तीस किलोमीटर चलने में भी कुछ समय लगा होगा, टोटल समय को जोड़ देंगे तो वही हमारा कुल समय है, टोटल समय है। तो यहाँ पर कितना समय लगा होगा, समय बराबर दूरी बट्टे में चाल, तीस बट्टे में चालीस यानी कि तीन बट्टे में चार, ये आर हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि घंटा। उसके बाद इस तीस किलोमीटर के चलने में कितना समय लगा होगा, तो यहाँ पर टाइम हमारा हो जाएगा तीस बट्टे में बीस यानी कि तीन बट्टे में दो, तीन बट्टे में दो घंटा। तो हमारे पास समय है यहाँ पर टोटल तीन बट्टे चार प्लस तीन बट्टे में प्लस तीन बट्टे में दो। इसको आप सॉल्व करना है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा twenty six point six R, sorry ये स्पीड है ना, किलोमीटर पर आवर, ये हमारा आंसर आएगा। आप निकाल करके देखना, ये औसत गति है छब्बीस दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारा आंसर आएगा। विकार जिसमें रक्त में ग्लूकोज की मात्रा अधिक होती है, ब्लड में जब ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है तो इस कंडीशन को हाइपरग्लाइसीमिया कहा जाता है। हाइपरग्लाइसीमिया, ब्लड ग्लूकोज के लेवल में वृद्धि हो जाना हाइपरग्लाइसीमिया। यूरेमिया होता है ब्लड में यूरिया का बढ़ जाना। जो ब्लड है इसमें अगर यूरिया की मात्रा अगर बढ़ जाती है तो हम इसे यूरेमिया बोलते हैं। इस कंडीशन को, इस केस को हम लोग यूरेमिया बोलते हैं। ग्लूकोमा ये आंखों की बीमारी है। उसके बाद ग्लाइकोसूरिया, ग्लाइकोसूरिया होता है जब यूरिन में ग्लूकोज दिखने लग जाए, जब यूरिन में, मूत्र में ग्लूकोज दिखने लग जाए तो हम इस केस को ग्लाइकोसूरिया बोलते हैं। तो अगर हाइपरग्लाइसीमिया है तो उस केस के अंदर ये ग्लाइकोसूरिया भी हो सकता है। अगर ब्लड में ब्लड ब्लड ग्लूकोज ज़्यादा है तो वो यूरिन में भी दिखने लग सकता है। तो हाइपरग्लाइसीमिया के केस में ग्लाइकोसूरिया का केस भी देखा जा सकता है। आंसर वैसे हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा। ग्लाइकोसूरिया बोले तो यूरिन में ग्लूकोज का दिखना, हाइपरग्लाइसीमिया यानी कि ब्लड ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाना।
किसी स्रोत द्वारा उत्सर्जित ध्वनि की तरंग 1.7 point seven into ten to the power minus two metre है। ध्वनि की आवृत्ति की गणना करें यदि इसका वेग यदि इसका वेग ये है 340 343.4 मीटर पर सेकेंड, तो ध्वनि की चाल बराबर जो ध्वनि की तरंग दैर्ध्य है और जो आवृत्ति है गुने में, यह है 343.4 मीटर पर सेकेंड और लेमडा हमें दिया गया है 1.7 point seven into ten to the power minus two into F. F हमें चाहिए तो 343.4 1.7 into ten to the power minus two. हम इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा वो आएगा 2.02 into ten to the power four hertz. B हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पर। आप इसको सॉल्व करके चेक कर सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता फ्यूज तार के लिए उपयुक्त नहीं है? उपयुक्त नहीं है। देखो जो फ्यूज तार है तो उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है ये कम होना चाहिए, लेकिन जो प्रतिरोध है वो ज़्यादा होना चाहिए। उसके बाद थिन एंड शॉर्ट यानी कि पतला होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, ठीक नहीं होना चाहिए। तो बी हमारा राइट आंसर होगा। आप लोग घरों में फ्यूज तार लगाते भी होंगे तो आप डेफिनेटली इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं कि फ्यूज तार जो है वो पतला होना चाहिए। एक ट्रक विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करता है। जैसे ही बोला विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करता है मतलब u बराबर जीरो, और निरंतर त्वरण के साथ एक पहाड़ी पर उलटता है। यह 20 सेकंड में 400 मीटर की दूरी तय करता है, मतलब S जो है हमारा वो 400 मीटर है। जो टाइम लगा है वो 20 सेकंड है। इसका त्वरण ज्ञात कीजिए, हमें चाहिए यहाँ पर त्वरण। तो हमारे पास फॉर्मूला है S is equal to U T plus half A T square. अब देखो u zero है तो ये पूरा टर्म ही खत्म, जीरो। S का मान हमारे पास 400 है, हाफ ए का मान चाहिए, t का मान देखो यहाँ पर 20 है तो 20 और गुने में 20, तो ये 20 इंटू में 20 ये 400 खत्म, तो a बराबर हमारा हो जाएगा 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आंसर हमारा 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब सेम सवाल है लेकिन यहाँ पूछा गया है कुछ अलग। सवाल पढ़ लो। एक ट्रक विराम अवस्था से चलना प्रारंभ करता है, मतलब इस बार भी हमारे पास u जो है जीरो है, जो समय है वो 20 सेकेंड है और जो s है ये 400 मीटर है। यदि इसका द्रव्यमान 7 मीट्रिक टन है तो उस पर लगने वाला बल ज्ञात कीजिए। हमें चाहिए इस बार बल, द्रव्यमान हमें दिया गया है 7 मीट्रिक टन। देखो एक मीट्रिक टन 1000 केजी होता है तो 7 मीट्रिक टन 7000 केजी हो जाएगा। इस पर लगने वाला बल ज्ञात कीजिए। जो चल रहा है तो एक बल लग रहा है तो वो बल हमें बताना है। अब बल बराबर ये होता है द्रव्यमान गुने में त्वरण। द्रव्यमान हमें पता है 7000 किलोग्राम है, हमें त्वरण चाहिए और त्वरण हम लोग ठीक वैसे ही निकालेंगे जो हम लोगों ने जस्ट पिछले सवाल में निकाला है, S is equal to U T plus half A T square. तो जब हम त्वरण निकालेंगे तो इसका मान ए बराबर दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर आपने देखा था पिछले सवाल में, यही आएगा, तो चौदह हज़ार न्यूटन हो जाएगा। ये ए निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, S is equal to U T plus half A T square लगाएंगे। दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर त्वरण आएगा, उसका वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे तो चौदह हज़ार न्यूटन हमारा आंसर निकल करके आएगा। चौदह हज़ार न्यूटन बी हमारा राइट आंसर। दंड चुंबक के बारे में गलत कथन चुने। बार मैग्नेट के बारे में गलत कथन हमें चूज करना है। यह एक अस्थायी चुंबक होता है, टेम्परेरी मैग्नेट होता है, तो ये गलत हो जाएगा। जो बार मैग्नेट होता है वो परमानेंट मैग्नेट होता है, तो हमसे गलत कथन पूछा रखा है, तो यहाँ पर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यह एक अस्थायी चुंबक होता है, यह गलत है। यह एक अस्थायी चुंबक होता है तो ये सही है। इसकी तीव्रता को बदला नहीं जा सकता है तो ये भी सही है। इसकी ध्रुवता निश्चित होती है, मतलब जो साउथ पोल है वो साउथ पोल ही रहेगा, जो नॉर्थ पोल है वो नॉर्थ पोल ही रहेगा। हम ऐसा नहीं कर सकते कि साउथ पोल नॉर्थ पोल को चेंज कर दे। बार मैग्नेट के केस में ऐसा नहीं होगा, तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखो मैंने बार मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट, विद्युत चुंबक या वैद्युत चुंबक और दंड चुंबक में क्या अंतर होता है ये मैंने यहाँ पर लिख दिया हुआ है, आप इसको एक बार जरूर पढ़ लेना। जो बार मैग्नेट होता है वो अस्थायी चुंबक होता है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है कि अस्थायी चुंबक होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट में क्या होगा, जब तक हम इलेक्ट्रिक करंट यहाँ पर फ्लो करवाएंगे, जैसे यहाँ पर देखो ये दिखलाया गया है, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, एक तार है, इसी को क्या है लपेट दिया गया है। तो जब तक हम इसमें करंट को फ्लो करवाएंगे, विद्युत प्रवाह यहाँ से जब तक होती है तब तक ये एक चुंबक की तरह व्यवहार करेगा। जैसे हम करंट को भेजना बंद कर देंगे, चुंबक की तरह व्यवहार नहीं करेगा। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो अस्थायी चुंबक होता है, जबकि ये जो बार मैग्नेट है ये अस्थायी चुंबक है, इसके पास चुंबकीय गुण हमेशा मौजूद रहेगा। तुलनात्मक रूप से कमजोर आकर्षण बल उत्पन्न करता है। अब ये चुंबकीय चुंबक है तो चुंबकीय बल ये लगाएगा ही, जो चुंबकीय पदार्थ होगा उसके ऊपर, लेकिन ये कमजोर लगाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेट की तुलना में। इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होता है वो काफ़ी strong electric sorry magnetic field produce करता है, तो ये अंतर है। उसके बाद तीव्रता नहीं बदली जा सकती है, जो इसकी तीव्रता है वो फिक्स है, बदली नहीं जाएगी, लेकिन इसकी तीव्रता को हम बदल सकते हैं। कैसे बदल सकते हैं, हम करंट के मात्रा को बढ़ा देंगे तो तीव्रता जो है यहाँ पर बढ़ जाती है। उसके बाद ये जो हम टन्स है ना, ये नंबर ऑफ टन्स हम जिसको बोलते हैं, इसको हम जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे ना, जो तीव्रता है यानी इसके द्वारा जो चुंबकीय क्षेत्र या बोलो चुंबकीय बल जो लगाया जाएगा वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। इसमें क्या है कि जो नॉर्थ पोल है वो हमेशा नॉर्थ पोल ही रहेगा, साउथ पोल जो है हमेशा साउथ पोल ही रहेगा, लेकिन हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। हम यहाँ पर जैसे यहाँ देखो दिखलाया गया है कि ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। हम अगर करंट के डायरेक्शन को चेंज कर दें, विद्युत धारा की दिशा को हम बदल दें, तो ये जो नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है ये आपस में बदल जाएंगे, नॉर्थ वाला साउथ, साउथ वाला नॉर्थ हो जाएगा। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट और बार मैग्नेट में अंतर है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप एक बार इसको खुद से भी पढ़ लेना। एक आदमी एक बड़े समतल दर्पण के सामने 10 मीटर पर खड़ा है, एक छवि से 5 मीटर दूर होने से पहले उसे कितना दूर चलना चाहिए। देखिए एक समतल दर्पण है, एक बड़ा सा समतल दर्पण है, एक आदमी इससे 10 मीटर पे खड़ा है, ठीक है, ये मान लो ये एक आदमी है 10 मीटर पे खड़ा है, ये जो डिस्टेंस है ये 10 मीटर है। अब बोला कि अपने छवि से 5 मीटर दूर होने से पहले उसे कितनी दूर चलना चाहिए। अगर ये 10 मीटर की दूरी पर खड़ा है तो आप जानते हो कि समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब का निर्माण होता है वो दर्पण के पीछे होता है, वस्तु के आकार का ही प्रतिबिंब का निर्माण होता है, और जितनी दूरी पर वस्तु है दर्पण से उतना ही पीछे प्रतिबिंब का निर्माण होता है। मतलब प्रतिबिंब का जो निर्माण है वो यहाँ पे होगा और 10 मीटर के डिस्टेंस पे ही होगा ये दर्पण से। मतलब ये जो व्यक्ति है और ये जो इसका प्रतिबिंब है इसके बीच में टोटल डिस्टेंस कितना है, 20 मीटर है। टोटल डिस्टेंस 20 मीटर है। हमें बोला गया है कि अपने छवि से 5 मीटर दूर होने से पहले, मतलब ये व्यक्ति यहाँ पर है और इसका प्रतिबिंब यहाँ पर है और इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो 5 मीटर है। तो ऐसा केस कब आएगा, इसे कितना चलना पड़ेगा, तब इसके और इसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी 5 मीटर होगी। मतलब ये डिस्टेंस 2.5 मीटर, ये डिस्टेंस 2.5 मीटर, देखो टोटल अगर 5 मीटर है तो इसका मतलब क्या हुआ कि 2.5 मीटर की दूरी पर ये बंदा खड़ा है दर्पण के सामने और 2.5 मीटर की दूरी पर दर्पण के पीछे प्रतिबिंब का निर्माण हुआ है, तब जाकर के टोटल 5 मीटर हमारा वैल्यू निकल करके आएगा। तो ये कितना चला, पहले 10 मीटर की दूरी पर था तो ये 7.5 मीटर चला होगा, तब दर्पण से इसकी दूरी 2.5 मीटर और पीछे 2.5 मीटर की दूरी पर प्रतिबिंब का निर्माण हुआ होगा। तो सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एक क्रिकेट की गेंद को 20 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है, जमीन से टकराने से समय इसकी गति क्या होगी। देखो गेंद को गिराया गया, जब बोलते गिराया गया छोड़ा गया मतलब यू जो है 0 है। कितनी दूरी से गिराया गया, मान लो ये ज़मीन है तो ये 20 मीटर की दूरी से गिराया गया है। टकराने समय यानी किस स्पीड से ये गेंद जो है टकराएगी ज़मीन को, ये हमसे पूछा गया है। तो देखो हमारे पास u है, हमारे पास यहाँ पर s है या फिर h बोल दो। नीचे की ओर गिराया गया है गेंद को तो a बराबर हमारा यहाँ पर कितना हो जाएगा, प्लस g, और यहाँ पर g का मान जो है आपको 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेना होगा, तब जाकर के आंसर सही सही आएगा। तो v square is equal to U square plus two A S. V का मान तो हमें चाहिए, u 0 है तो 2 गुने में a का मान हमारे पास 10 हो जाएगा, s का मान हमारे पास 20 है, यानी कि 20 गुने में 20 we square है तो v हमारा यहाँ पर 20 हो जाएगा, यानी 20 मीटर पर सेकंड ज़मीन पर ये 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से गेंद टकराएगी। सॉरी बी नहीं डी हमारा आंसर, 20 मीटर पर सेकंड।
अब देखो सवाल वही है, इस बार हमसे ये पूछा है कि ज़मीन तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, ज़मीन तक पहुंचने में कितना समय लगेगा। तो हम लोगों ने अभी v square is equal to U square plus two S ये फार्मूला लगाया, यहाँ से जो v है हमें 20 मीटर पर सेकंड मिला। अगर हम यहाँ पर ये फार्मूला लगाते हैं v is equal to U plus A T, तो यहाँ से t निकल जाएगा। V हम निकाल चुके हैं 20 है, u का मान 0 है, a का मान 10, t का मान हमें चाहिए, तो t is equal to बीस बटे में दस यानी कि दो मीटर सॉरी दो सेकेंड हमारा आंसर। गेंद इस स्पीड से ज़मीन पर टकराएगी और दो सेकंड में टकराएगी। एक वस्तु को समतल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर पर रखा गया है। दर्पण को वस्तु की ओर 2 सेंटीमीटर ले जाया जाता है। दर्पण में दिखाई देने वाले वास्तविक और अंतिम प्रतिबिंब की स्थिति के बीच की दूरी है। अब यहाँ पर सवाल ये कह रहा है कि ये हमारे पास समतल दर्पण है, एक वस्तु है जो 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है। मान लो ये वस्तु है, मान लीजिए ये वस्तु है जो 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है। अब ये बोला गया यहाँ पर कि जो दर्पण है इसे खिसका दिया गया, यहाँ कर दिया गया, खिसका दिया गया मतलब 2 सेंटीमीटर दर्पण को वस्तु की तरफ खिसका दिया गया। मतलब अब जो ये वस्तु है हमारे पास, ये जो वस्तु है और इस दर्पण के बीच की जो दूरी है वो 18 सेंटीमीटर है, 2 सेंटीमीटर खिसका दिया गया। जब 20 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु मौजूद थी, जब वस्तु 20 सेंटीमीटर की दूरी पर मौजूद थी तब उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे 20 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे बना होगा। मतलब इस वस्तु का जो डिस्टेंस है अपने प्रतिबिंब से, अपने प्रतिबिंब से 40 सेंटीमीटर है ना, ये 20 प्लस 20। अब ये 18 सेंटीमीटर की दूरी पर है। अगर ये 18 सेंटीमीटर की दूरी पर है तो अब जो प्रतिबिंब का निर्माण होगा वो दर्पण से 18 सेंटीमीटर पीछे, यानी टोटल डिस्टेंस इस बार कितना है, 36 सेंटीमीटर है। हमसे सवाल ये पूछा गया है कि इसके और इसके बीच की दूरी कितनी है। ठीक है, जो वास्तविक प्रतिबिंब का निर्माण हो रहा था और जब हमने दर्पण को खिसका दिया तब जो अंतिम प्रतिबिंब का निर्माण हुआ उनके बीच में दूरी कितनी है। तो देखो पहले 40 सेंटीमीटर के 40 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु से प्रतिबिंब का निर्माण हो रहा था, दर्पण को खिसकाने के बाद 36 सेंटीमीटर की दूरी पर प्रतिबिंब का निर्माण हो रहा है, तो डिस्टेंस कितना है इस दोनों के बीच में, 4 सेंटीमीटर, 40 माइनस छत्तीस, तो 4 सेंटीमीटर हमारा आंसर हो जाएगा। एक बूढ़ा व्यक्ति की आंख में जरा दृष्टि दोष है, इस व्यक्ति के लिए दृष्टि की न्यूनतम दूरी होगी, यानी कि प्रेस बायोपिया है। देखो अगर आंख जो है वो नॉर्मल है, सामान्य है, किसी प्रकार का कोई विकार नहीं है, तो हम जानते हैं कि 25 सेंटीमीटर न्यूनतम दूरी होती है, स्पष्ट दृष्टि के लिए न्यूनतम दूरी होती है। 25 सेंटीमीटर से अगर हम डिस्टेंस कम कर देंगे तो एक जो साधारण आंख है जिसके आंख में कोई समस्या नहीं है, वो भी, वो आंख भी वस्तु को साफ-साफ नहीं देख पाएगी अगर 25 सेंटीमीटर से कम डिस्टेंस पर है आंखों से। तो जरा दृष्टि दोष के केस में क्या होता है कि व्यक्ति दूर की वस्तु को भी साफ-साफ नहीं देख पाता है, नज़दीक की वस्तु को भी साफ-साफ नहीं देख पाता है।
मतलब जो इसकी न्यूनतम दूरी है वो 25 सेंटीमीटर से अधिक हो जाती है। 25 सेंटीमीटर, एक साधारण आंख 25 सेंटीमीटर से दूर पर स्थित वस्तु को साफ साफ देख पाती है, लेकिन जरा दृष्टि दोष वाले के केस में क्या होता है कि 25 सेंटीमीटर से अधिक दूरी पर जो वस्तु है उसे भी साफ साफ वो आंखें नहीं देख पाती है। मतलब जो न्यूनतम दूरी होगी वो 25 सेंटीमीटर से अधिक होगी। ये जो दोष है जरा दृष्टि दोष यानी कि प्रेसबायोपिया, ये ओल्ड एज में जाकर के होती है। ओल्ड एज में, बुढ़ापे में जाकर के जो सिलियरी मसल्स होते हैं हमारे आंखों में वो कमज़ोर हो जाते हैं। उसके कमज़ोर हो जाने के कारण जो हमारे आंखों के पास जो लेंस है, जो आई लेंस है, वो रिजिड हो जाता है, यानी कठोर हो जाता है। हमारे आंखों के लेंस का ये खासियत है कि अपने फोकल डिस्टेंस को चेंज कर सकता है वो, जिसे हम लोग पावर ऑफ एकोमोडेशन बोलते हैं। लेकिन सोचो वो कठोर हो जाएगा तो वो चेंज नहीं कर पाएगा, मतलब जो सामंजन क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे केस में क्या होगा कि मायोपिया भी हो जाएगा, हाइपरमेट्रोपिया भी हो जाएगा, निकट दृष्टि दोष भी और दूर दृष्टि दोष भी। मतलब दूर की वस्तु को भी साफ साफ नहीं देख पाएगा, नज़दीक की वस्तु को भी साफ साफ नहीं देख पाएगा। और इन दोनों ही केसेस को मिला दो एक साथ तो हम प्रेसबायोपिया बोलते हैं, जरा दृष्टि दोष बोलते हैं। तो ये आप याद रख सकते हो। इसको ठीक करने के लिए बाईफोकल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है, डीफोकसी लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। समान द्रव्यमान वाले दो पिंड क्रमशः एक समान वेग v और 3v से गति करते हैं, उनकी गतिज ऊर्जा का अनुपात क्या होगा? तो गतिज ऊर्जा बराबर ये लिखी जाती है हाफ एम वी स्क्वायर के। द्रव्यमान तो सेम ही है, समान द्रव्यमान वाले दो पिंड हैं तो द्रव्यमान सेम है, यानी कि जो गतिज ऊर्जा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वी स्क्वायर के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वी स्क्वायर के। यानी जो वेग है जो कि पहले v था बाद में 3v हो चुका, मतलब वेग तीन गुना हो गया है। अगर वेग तीन गुना हो जाएगा तो क्योंकि सीधा संबंध है, ऊपर से स्क्वायर है, तो जो गतिज ऊर्जा है पहले के नौ गुनी हो जाएगी, यानी कि वन इस टू नाइन हमारा रेशियो होगा, पहले के नौ गुनी हो जाएगी। गॉस किसका मात्रक है? गॉस किसका मात्रक है? गॉस जो है ये मात्रक है मैग्नेटिक फील्ड का। देखो मैग्नेटिक फील्ड का जो एसआई मात्रक है वो है टेस्ला, और गॉस इसका सीजीएस मात्रक है। एक टेस्ला बराबर होता है दस पे पावर चार गॉस के। यहाँ देखिए, ये मैंने आपको पहले भी दिखलाया हुआ है, शायद पिछले ही सेट में। इस बार मैंने थोड़ा और अच्छे से लिख दिया हुआ है यहाँ पर, कौन स्केलर है, कौन वेक्टर है, सीजीएस मात्रक क्या, ये सारे। मैग्नेटिक फ्लक्स यानी चुंबकीय फ्लक्स की एसआई मात्रक वेबर है, सीजीएस मात्रक मैक्सवेल है। ये एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आप याद रखिएगा इस टेबल को। स्केलर क्वांटिटी है चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय प्रेरण या फिर चुंबकीय क्षेत्र या फिर चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, कुछ भी पूछ दे इसमें से, ये सारे जो है एक ही चीज़ है, ठीक है, ये सारे एक ही चीज़ है, एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग होते हैं। ये सब वेक्टर क्वांटिटी है, जो एसआई मात्रक है वो टेस्ला है और सीजीएस मात्रक गॉस है।
मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण वेक्टर क्वांटिटी है, SI unit ampere metre square, ampere metre square. अब मैग्नेटिक इंटेंसिटी बोल दे या फिर मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी बोल दे या फिर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ बोल दे, सब एक ही चीज़ है। ये वेक्टर क्वांटिटी है और एम्पियर पर मीटर इसका एसआई मात्रक है और सीजीएस मात्रक ऑर्स्टेड है। ऑर्स्टेड जिन्होंने सबसे पहली बार पता लगाया विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, उन्हीं के सम्मान में ये यूनिट रखा गया है ऑर्स्टेड। ये सीजीएस मात्रक है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बोल दो या फिर चुंबकीय तीव्रता बोल दो, इसकी ये एसआई मात्रक है, सॉरी सीजीएस मात्रक है ऑर्स्टेड। तो ये हमारा सेट नंबर 16 जो है यहाँ पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगले सेट में। Thank you so much. Video अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना।